नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर हार्दिक स्वागत है RPSC Only case YouTube channel में। दोस्तों, RPSC Only case YouTube channel में हम डिस्कस करते हैं डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस पे। तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं 28 नवंबर 2017 के डेली न्यूज़पेपर एनालिसिस की। दोस्तों, सबसे पहले हम जिस न्यूज़ पे डिस्कस करेंगे वह है स्टेट फाइनेंस कमीशन से संबंधित, यानी राज्य वित्त आयोग से संबंधित। दोस्तों, अगर आप हमारा डेली न्यूज़ एनालिसिस कंटिन्यू सुन रहे हैं तो हमने कुछ दिन पहले डिस्कस किया था सेंट्रल जो फाइनेंस कमीशन है उन, उन पर हमने डिस्कस किया था। तो आज चूँकि राज्य वित्त आयोग से संबंधित न्यूज़ थी तो इसलिए हम इस पर थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम इसके बैकग्राउंड पे डिस्कस करेंगे। दोस्तों, जो स्टेट फाइनेंस कमीशन है वो मूल रूप से संविधान में नहीं था, यानी कि अगर ऐसा पूछा जाए कि मूल संविधान में राज्य वित्त आयोग था तो नहीं था, क्योंकि जो स्टेट फाइनेंस कमीशन का जो गठन किया गया वो 73 और 74वां जो अमेंडमेंट हुआ था संविधान में, जो पंचायत राज संस्थाओं और जो नगर पालिका, नगर निगम, नगर परिषद होते हैं उनसे संबंधित जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट किया गया था उसके बाद इसका गठन किया गया था। अगर एग्जाम में ऐसा पूछा जाए कि जो स्टेट फाइनेंस कमीशन होता है उसका गठन संविधान के किन अनुच्छेदों में से किया गया या किन अनुच्छेदों में स्टेट फाइनेंस कमीशन से संबंधित प्रावधान है, तो संविधान के जो आर्टिकल हैं 243 आई, 243 आई, ठीक है, और 243 वाई, इन दो जो आर्टिकल हैं उनमें स्टेट फाइनेंस कमीशन के गठन का मतलब जो भी उसके संबंधित प्रावधान है वो इन दो अनुच्छेदों में है। अनुच्छेद 243 आई में जो राज्य वित्त आयोग का गठन किया गया है वो पंचायती राज संस्थाओं से संबंधित समीक्षा के लिए की बात कही गई वहाँ। और अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस वाई में जो नगर निकाय वगैरह होते हैं उनसे संबंधित स्टेट फाइनेंस कमीशन की बात कही गई। हालांकि जो गवर्नर होता है वो जो अपने कह सकते हैं पंचायतें होती हैं और नगर पालिका दोनों का जो कार्यभार है वो एक ही स्टेट फाइनेंस कमीशन को सौंप सकता है, ऐसा भी संविधान में प्रावधान है। ठीक है, अब देख लेते हैं कि जो स्टेट फाइनेंस कमीशन होता है उसके प्रमुख कार्य क्या होते हैं। तो दोस्तों, जो भी स्टेट फाइनेंस कमीशन होता है वो क्या करता है कि जो भी पंचायती राज संस्थान होते हैं जैसे ग्राम पंचायत या पंचायत समिति, जिला परिषद और जो नगर निकाय होते हैं, नगर पालिका, नगर परिषद, नगर निगम, इनकी जो इकोनॉमिकल सिचुएशन होती है उसकी ये समीक्षा करता है, देखता है कि इनके पास कितना पैसा है, इनको कितने पैसे की ज़रूरत है, डेवलपमेंट वगैरह कितना पैसा इत्यादि चाहिए। इसके अलावा जो राज्य का कंसोलिडेशन फंड होता है, संचित निधि होती है, ठीक है, उसमें उसमें से पंचायत राज संस्थाओं और नगर निकायों को धन आवंटित करता है कि उनको मतलब जो आप कह सकते हैं कि राज्य की संचित निधि होती है उसमें से धन का आवंटन करता है, धन का वितरण करता है, डिस्ट्रीब्यूट करता है। इसके अलावा जो भी स्टेट गवर्नमेंट को आप कह सकते हैं रेवेन्यू मिलता है विभिन्न टैक्सेस से उसका भी डिस्ट्रीब्यूशन करता है। साथ ही स्टेट और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट है, उसके बीच एक मीडिएटर का भी कार्य करता है, लेकिन वो केवल फाइनेंस जो इश्यू होते हैं उनके संबंध में ही ये मीडिएटर का कार्य करता है। तो कुल मिलाकर इसके जो कार्य हैं, ठीक है, वो इसके जो फंक्शंस हैं, कार्य हैं, वो अपने सेंट्रल जो वित्त आयोग है उससे मिलते जुलते ही हैं, बस फ़र्क इतना है कि वहाँ स्टेट होता है या वहाँ सेंट्रल होता है या स्टेट हो जाता है। ठीक है, तो हमने इसके कार्य देख लिए। राज्य वित्त आयोग के बारे में प्री में भी पूछे जाने की संभावना रहती है, मेंस में भी पूछा जा सकता है पंद्रह शब्द में, पचास शब्द में। अगर थोड़ा एनालिटिकल क्वेश्चन आ गया तो बड़ा क्वेश्चन भी आ सकता है कि राज्य वित्त आयोग की मतलब जो सिफारिशें कौन से रही वर्तमान में, इसके कार्य कौन से हैं, क्या ये अपने उद्देश्यों में सफल रहा है या नहीं रहा है, और या फिर इसमें सफल बनाने के लिए आप अपने क्या सुझाव दे सकते हैं। ऐसे एनालिटिकल क्वेश्चन भी आ सकते हैं, आजकल आते भी हैं। ठीक है, इसका एक और कार्य है कि राज्य सरकार द्वारा जो भी टोल के रूप में जो भी पैसा वगैरह लिया जाता है, इसके अलावा जो टैक्सेस से जो पैसा लिया जाता है उसको भी डिस्ट्रीब्यूट करता है। मैंने आपको टैक्सेस वाला तो बता दिया था, टोल वाला अब आपने देख लिया। इसके अलावा जो ये राज्य वित्त आयोग होता है ये अपना एक प्रतिवेदन तैयार करता है। ठीक है, प्रतिवेदन एक तरह से कह सकते हैं दस्तावेज टाइप होता है, जो पूरा उसका लेखा जोखा के कैसे कार्य किया, क्या किया, उसका जो प्रतिवेदन होता है वो विधानमंडल, विधानमंडल यानी जो असेंबली होती है उसमें वो कौन रखाता है, वो राज्यपाल रखता है। तो जो प्रतिवेदन होता है, राज्य वित्त आयोग का प्रतिवेदन विधानमंडल में कौन प्रस्तुत करता है, तो वो राज्यपाल प्रस्तुत करता है। एग्जाम में ये ऐसे भी पूछा जा सकता है कि जो निम्न में से राज्यपाल का कौन सा कार्य नहीं है या कौन सा कार्य है, तो उस कार्य में एक राज्यपाल का एक कार्य यह भी है कि वह राज्य वित्त आयोग का जो प्रतिवेदन होगा वो विधानमंडल में रखेगा। इसके अलावा जो राष्ट्रपति होता है, प्रेसिडेंट महोदय होते हैं, वो क्या करते हैं कि जो सेंट्रल वित्त आयोग होता है, सेंट्रल फाइनेंस कमीशन होता है, उसका जो आप कह सकते हैं प्रतिवेदन वहाँ की संसद में रखते हैं, पार्लियामेंट में रखते हैं। चूँकि जो ये वित्त आयोग था, राज्य वित्त आयोग, इस वित्त आयोग का मूल संविधान में तो उल्लेख था ही नहीं, संविधान संशोधन किया गया था, उसके बाद इसका गठन हुआ और ये संविधान संशोधन तिहत्तरवा और चौहत्तरवा उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे के आसपास हुए। तो जो पहला अपना कह सकते हैं राज्य वित्त आयोग, राजस्थान का जो पहला वित्त आयोग, राजस्थान की बात कर रहा हूँ, राजस्थान का जो पहला स्टेट फाइनेंस कमीशन का गठन किया गया वो 1994 में किया गया, उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया। और इसने अपना जो कार्य शुरू करना किया वो उन्नीस सौ पंचानवे से लगाकर 2000 तक किया। पाँच वर्ष इसका कार्यकाल होता है। कितना कार्यकाल होता है? पाँच वर्ष। और इसने पहली बार जो कार्य किया वो उन्नीस सौ पंचानवे से लगाकर 2000 तक किया। अब क्योंकि स्पष्ट है उन्नीस सौ पंचानवे से 2000 पहला, 2000 से 2005 दूसरा, 2005 से 2010 तीसरा, 2010 से 2015 चौथा और 2015 से 2020 यानी पांचवा, यानी वर्तमान में पांचवा राज्य वित्त आयोग अपना कार्य कर रहा है। और जो पांचवा स्टेट स्टेट फाइनेंस कमीशन है उसके जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं वो डॉक्टर डॉक्टर ज्योति किरण है। डॉक्टर ज्योति किरण एक इकोनॉमिस्ट हैं, बहुत बड़े इकोनॉमिस्ट हैं, उनको पाँचवें वित्त आयोग का, पाँचवें राज्य वित्त आयोग का अध्यक्ष बनाया गया है। राजस्थान का जो पहला राज्य वित्त आयोग जिसका गठन उन्नीस सौ चौरानवे में किया गया था और जिसने कार्य उन्नीस सौ पंचानवे में स्टार्ट करना शुरू किया था, उसके अध्यक्ष के के गोयल थे। तो पहला और वर्तमान इनको लेकर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाने की संभावनाएं रहती हैं, तो इन दोनों के बारे में हमें पता होना चाहिए। इसके अलावा जो पांचवा राज्य वित्त आयोग है उसने जो अपनी कुछ सिफारिशें की हैं उनमें से जो प्रमुख सिफारिशें हैं वो उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। जो पांचवा राज्य वित्त आयोग था जो डॉक्टर ज्योति किरण की अध्यक्षता में गठित हुआ था, ठीक है, तो उसने एक सिफारिश की थी कि जो जितनी पंचायती राज संस्थाएँ होती हैं, यानी कि ग्राम पंचायत, पंचायती समिति, जिला परिषद, इनको एक परफॉर्मेंस ग्रांट दी जाए। यानी कि अगर ये अपने जो भी अकाउंट वगैरह होते हैं उनकी प्रॉपर ऑडिटिंग करवाते हैं, सोशल ऑडिटिंग करवाते हैं, या फिर ये परफॉर्मेंस अच्छा करते हैं, तो इनको कुछ स्पेशल पैसे दिए, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पैसे दिए जाएंगे। तो इससे क्या होगा, एक तो करप्शन रुकेगा कि वो प्रॉपर अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे, जनता को भी फ़ायदा होगा क्योंकि वहाँ डेवलपमेंट वगैरह की गतिविधियाँ होगी, और पंचायतों को फ़ायदा होना ही है कि उनको ज़्यादा पैसा मिलेगा, परफॉर्मेंस ग्रांट कर दिया। इसके अलावा इसकी एक सिफारिश थी, हालांकि ये सिफारिश परफॉर्मेंस ग्रांट वाली सिफारिश चौथे वित्त आयोग ने भी की थी, लेकिन उस समय राज्य सरकार ने स्वीकार नहीं किया था और पांचवें वित्त आयोग के समय स्वीकार कर लिया। और जो स्टेट की जो इनकम है उसका लगभग सात प्रतिशत, सात दशमलव एक आठ दो प्रतिशत जो पंचायती राज संस्थाओं को दिया गया है, यानी कि राज्य सौ रुपये कमाता है तो सात रुपये पंचायत राज संस्थाओं को दिया जाएगा। ये दो प्रमुख सिफारिशें हैं, बाकी भी और भी सिफारिशें थी, वो आप किसी भी स्टैंडर्ड बुक्स में पढ़ सकते हैं। अब आते हैं दोस्तों अगली न्यूज़ पर। जो अगली न्यूज़ है वो अजय वारियर से संबंधित हैं। अजय वारियर क्या हैं? अजय वारियर एक कह सकते हैं इंडिया और अमेरिका के बीच जॉइंट, जॉइंट जो कह सकते हैं अपने ट्रेनिंग मिलिट्री प्रैक्टिस है, भारत अमेरिका के बीच जॉइंट ट्रेनिंग मिलिट्री प्रैक्टिस है जिसका नाम अजय वारियर है, और ये एक दिसंबर से चौदह दिसंबर के बीच आयोजित की जाएगी। और ये हमारे लिए इम्पोर्टेंट इसलिए बन जाता है क्योंकि ये आयोजित की जाएगी राजस्थान में। अभी राजस्थान में कहाँ आयोजित की जाएगी और इसके एक मतलब इस जो ये कह सकते हैं जॉइंट जो ट्रेनिंग मिलिट्री प्रैक्टिसेस हैं, इसके इसमें क्या प्रमुख रूप से इसका क्या होगा, इसका भारत को क्या फ़ायदा होगा, अमेरिका को क्या फ़ायदा होगा, इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे, लेकिन वो एक दिसंबर की न्यूज़ में डिस्कस करेंगे क्योंकि राजस्थान में आयोजित होगा, लगभग चौदह दिन तक आयोजित होगा, तो निश्चित रूप से न्यूज़पेपर में उस समय डिटेल से कवर होगा। अब आते हैं अगली न्यूज़ स्लाइड पे। अगली जो न्यूज़ स्लाइड पे जो सबसे पहले न्यूज़ है दोस्तों, वो पंद्रहवें जो कह सकते हैं संघीय वित्त आयोग यानी केंद्रीय वित्त आयोग सेंट्रल फाइनेंस कमीशन से संबंधित है। सेंट्रल फाइनेंस कमीशन के बारे में दोस्तों हम पहले ही अपने डीएनए में डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए हम डिटेल से डिस्कस नहीं करेंगे।
यहाँ आपके लिए एक सवाल है। हमने जब पिछली बार डिस्कस किया था सेंट्रल फाइनेंस कमीशन के बारे में, तब मैंने आपको बताया था कि संविधान का एक आर्टिकल होता है जिसके तहत सेंट्रल फाइनेंस कमीशन का गठन किया जाता है। अब आपको ये बताना है कि वो सेंट्रल वित्त फाइनेंस कमीशन है, उसका गठन संविधान के किस आर्टिकल के तहत किया जाता है। कई, कल कई कह सकते हैं अपने कमेंट बॉक्स आए थे, उसमें कमेंट कमेंट बॉक्स में कमेंट आए थे कि जो पिछले डेली न्यूज़ एनालिसिस होते हैं उनसे कुछ क्वेश्चन पुटअप किए जाएँ। तो आज समझ लीजिए आपके लिए क्वेश्चन है कि जो पंद्रहवा संघीय वित्त आयोग, सॉरी अपने सेंट्रल फाइनेंस कमीशन है, उस सेंट्रल फाइनेंस कमीशन का गठन आ, किस अनुच्छेद के तहत होता है संविधान के। स्टेट फाइनेंस का तो हमने आज देखा two two hundred forty three I और two hundred forty three Y के तहत होता है। सेंट्रल फाइनेंस कमीशन का हमने कुछ दिन पहले देखा था, तो अब आपके लिए एक रिवीजन भी होगा और आपको मौका है कि आपने जो पढ़ा है उसको वापस आप दोहराएँ। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि किस अनुच्छेद के तहत इसका गठन किया गया था। आ, अब बात करते हैं पंद्रहवें संघीय वित्त आयोग की, जो कि कार्य करेगा 2020 से लगाकर 2025 तक। वर्तमान में कौन सा चल रहा है? चौदहवां केंद्रीय वित्त आयोग का कार्यकाल चल रहा है, जो कि 2015 से 2020 तक है। और चौदहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं why we Reddy, जो रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं। अब जो पंद्रहवा सेंट्रल या संघीय लिख दिया गया है, सेंट्रल होगा, जो पंद्रहवा सेंट्रल वित्तीय आयोग है उसके जो अध्यक्ष होंगे वो की घोषणा कर दी गई है और ये होंगे एन के सिंह साहब। जो एन के सिंह साहब हैं वो अपने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट रह चुके हैं, पूर्व सांसद रह चुके हैं। और इसके अलावा जो सचिव होंगे वो इसके पंद्रहवें वित्त आयोग के वो अरविंद मेहता होंगे। तो इसको लेकर पर्सनल टीच पे क्वेश्चन आ सकता है कि हाल ही में पंद्रहवें संघीय वित्त आयोग का चेयरपर्सन किसे बनाया गया है, तो वो एन के सिंह को बनाया गया है, तो पता होना चाहिए। अब आते हैं दोस्तों अगली न्यूज पे। अगली न्यूज है सौम्या स्वामीनाथन से संबंधित। अगर आप हमारे डेली न्यूज एनालिसिस शुरू से सुन रहे हैं, मुझे याद है कि सितंबर माह से हमने स्टार्ट किया था इस इनिशिएटिव को, तो उस समय हमने शायद 10-15 सितंबर के आसपास डिस्कस किया था कि सौम्या स्वामीनाथन को जो वर्ल्ड वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है उसमें डिप्टी डायरेक्टर जनरल बनाया गया है। तो अब उनको ऑफिशियली रूप से अपॉइंटमेंट मिलने वाली है, ठीक है। तो वापस एक बार ये न्यूज आई है तो वापस दोहरा लेते हैं। सौम्या स्वामीनाथन से संबंधित न्यूज है। तो सौम्या स्वामीनाथन को किस यूएनए यूएनओ संगठन में डिप्टी डायरेक्टर जनरल बनाया गया है, तो वो है W H O, World Health Organization, ये पता होना चाहिए। और ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन में डिप्टी डायरेक्टर बनने वाली पहली भारतीय महिला है, पहली भारतीय महिला, पहली भारतीय महिला है, तो ये पता होना चाहिए सौम्या स्वामीनाथन। इसको हम, इस फैक्ट को हम अगर क्वेश्चन आता है प्री वगैरह में तो यूज कर सकते हैं, मेंस वगैरह में पंद्रह वर्ड में आता है तो भी लिख सकते हैं कि सौम्या स्वामीनाथन कौन है, तो भाई ये पहली भारतीय महिला है जिसे डब्ल्यू एच ओ में डिप्टी डायरेक्टर का, डिप्टी डायरेक्टर जनरल का पोस्ट अलॉट हुई है। इसके अलावा थोड़ा सा डब्ल्यू एच ओ के बारे में जान लेते हैं। डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन, इसकी स्थापना 1946 में की गई थी और स्विट्जरलैंड का एक शहर है जिनेवा, वहाँ इसकी स्थापना की गई। वैसे जिनेवा बहुत वर्ल्ड फेमस सिटी है। दोस्तों अब आते हैं अगली न्यूज पे। अगली जो न्यूज है वो जुडिशरी और जो एग्जीक्यूटिव है उसके बीच टकराव से संबंधित हैं। हम इस न्यूज़ पे कल ही डिस्कस करने वाले थे, लेकिन कल डिस्कस वैसे भी आपको पता है कल काफ़ी डिस्कस लंबा चल गया था, कल काफ़ी न्यूज़ थी तो उसको मैंने कवर नहीं किया कल। न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच टकराव हुआ था, जो अपने नेशनल लॉ डे था या संविधान दिवस था छब्बीस नवंबर को, उस समय जो भारत के कानून मंत्री हैं, लॉ मिनिस्टर हैं श्रीमान रविशंकर प्रसाद साहब, उन्होंने कुछ सेटायर किया इंडियन कह सकते हैं भारत के जुडिशरी सिस्टम पे सेटायर किया। उन्होंने कहा कि क्या जो भारत के चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है या फिर भारत के जो सुप्रीम कोर्ट हैं उसको भारत के प्रधानमंत्री पे ही भरोसा नहीं है क्या? आ, तो उन्होंने ये सेटायर किया था कुल मिला के। ये इसलिए किया था क्योंकि एक संविधान संशोधन किया गया था, नाइन्टी नाइनवा संविधान संशोधन किया गया था, जिसमें एन जे एस सी यानी नेशनल जुडिशरी अपॉइंटमेंट कमीशन, राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग का गठन किया गया था निन्यानवे संविधान संशोधन द्वारा। ठीक है, जिसमें प्रावधान था कि भाई एक प्रधानमंत्री होगा और कह सकते हैं देश का लॉ मिनिस्टर होगा, ये सब मिलकर एक और कुछ न्यायाधीश भी होंगे, मुख्य न्यायाधीश वगैरह, इन सब के मिलके एक नेशनल जुडिशरी अपॉइंटमेंट कमीशन बनेगा और फिर वो जजों की नियुक्ति करेगा। लेकिन उसको फिर सुप्रीम कोर्ट ने रद्द कर दिया। ठीक है, कह दिया कि ये संविधान की मूल संरचना, बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट है, इसके लिए हम इसको रद्द करते हैं। लेकिन बाद में रद्द कर दिया गया और वापस जो कॉलेजियम पद्धति है उस पर आ गया। तो थोड़ा सा हम इस, इस, इस इशू के बारे में कई बार डिस्कस कर चुके हैं। हाई कोर्ट के जजों की नियुक्ति हो तब भी हमने ये फैक्ट दोहराया था, याद वापस एक तरह से रिविजन ही है आपके लिए। दोस्तों होता क्या था कि जब देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ इक्यावन से लगाकर आप समझ लो उन्नीस सौ इक्यासी तक, लगभग उन्नीस सौ पचास से संविधान लागू हुआ तब से लगाकर लगभग तीस साल तक, तीस इकतीस बत्तीस साल तक जो भारत में जो जजों की नियुक्ति होती थी वो जो होती थी वो संविधान पर थोड़ा सा जान लेते हैं। भारत में जो जजेज होते हैं, सुप्रीम कोर्ट के जज हो चाहे हाई कोर्ट के जजेज हो, इनके संबंध में प्रावधान है। संविधान का अनुच्छेद 124 कहता है कि सुप्रीम कोर्ट के जितने भी जज होंगे उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होगी, लेकिन जो राष्ट्रपति हैं जजों की नियुक्ति करने से पहले भारत के मुख्य न्यायाधीश की सलाह लेगा, एडवाइस लेगा। ये संविधान में प्रावधान लिखा हुआ, संविधान में स्पष्ट उल्लेख आया है। ठीक है, तो ऐसा ही चल रहा था, लेकिन वो सलाह थी। ठीक है, तो अब क्या होता था कि 1980 तक क्या होता था कि अगर भारत में किसी जो जज हैं उसकी नियुक्ति करनी होती थी तो सबसे पहले क्या होता था कि जो मतलब राष्ट्रपति होता था उसकी नियुक्ति करता था। और राष्ट्रपति आपको पता है कि संविधान का अनुच्छेद एक अनुच्छेद है शायद चौहत्तर, जिसमें राष्ट्रपति है कि मंत्रिपरिषद की सलाह पे काम करता है। ठीक है, मंत्रिपरिषद की सलाह पे, यानी कि मतलब जो सरकार है वही एक तरह से जजों की नियुक्ति करती थी पिछले गेट से। और मुख्य न्यायाधीश से राष्ट्रपति सलाह तो लेता था, लेकिन उस सलाह को मानना या नहीं मानना पूरी तरह से राष्ट्रपति पर निर्भर था। फिर क्या था कि फिर एक कोई व्यक्ति थे, वो कोर्ट में चले गए। ठीक है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में जाकर कहा कि साहब ये गलत हो रहा है, हमारे संविधान में तो कहा गया है कि जो न्यायपालिका की स्वतंत्रता है उसको सुनिश्चित किया जाएगा, और यहाँ तो सरकार है, जो कार्यपालिका है, जो मंत्रिपरिषद है, वही इनडायरेक्ट वे से राष्ट्रपति के थ्रू जजों की नियुक्ति कर रही हैं। तो फिर न्यायपालिका और कार्यपालिका और विधायिका का जो पृथक्करण, शक्ति पृथक्करण जो मॉन्टेस्क्यू का एक सिद्धांत था, वो कैसे इम्प्लीमेंट होगा इन इंडिया। तो फिर प्रथम, इसे प्रथम न्यायाधीशवाद कहते हैं, उन्नीस सौ बयासी में हुआ था। तो फिर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई, आ, कह सकते हैं सात जजों की संवैधानिक पीठ बैठी और उन्होंने कहा कि नहीं, सलाह मीन्स सलाह, कहने का मतलब आपने एडवाइस दी है तो एडवाइस होगी, राष्ट्रपति पर है कि वो मुख्य न्यायाधीश की सलाह को माने या नहीं माने, ठीक है। तो उस समय बस मतलब जो प्रोसेस चला आ रहा था वही कंटिन्यू चला। लेकिन उन्नीस सौ तिरानवे में वापस कोई सुप्रीम कोर्ट में गया तो सुप्रीम कोर्ट की एक वापस पीठ बैठी, संवैधानिक पीठ बैठी, नौ जजों की पीठ बैठी, और उन नौ जजों की पीठ ने कहा कि सलाह का मतलब सलाह नहीं है, सलाह का मतलब, एडवाइस का मतलब सहमति यानी कंपलसरी है, यानी कि राष्ट्रपति को सुप्रीम कोर्ट के जजों की नियुक्ति करने से पहले भारत के मुख्य न्यायाधीश से सलाह लेनी होगी, सलाह, और वो सलाह जो भारत का मुख्य न्यायाधीश सलाह देगा उसे मानना ही होगा, ये कह दिया उन्नीस सौ तिरानवे में। लेकिन केवल भारत के मुख्य न्यायाधीश की नहीं चलेगी, भारत के मुख्य न्यायाधीश होगा, उसके साथ सुप्रीम कोर्ट के दो जज जो सीनियर मोस्ट जजेज हैं वो होंगे, और उन दो तीन, इन तीन व्यक्तियों की जो सलाह होगी उसके आधार पर आ, जो मुख्य न्यायाधीश हैं वो राष्ट्रपति को सलाह देंगे और फिर राष्ट्रपति जज की नियुक्ति करेंगे। फिर उन्नीस सौ अंठानवे में थोड़ा सा इसको वापस गया कोर्ट में, तो वापस थोड़ा संशोधन किया, उनमें ये कहा कि पॉलिसी तो वही चलेगी, सहमति मतलब जो सॉरी कह सकते हैं एडवाइस तो शब्द ही नहीं है अब, सहमति, ठीक है। लेकिन जो सहमति होगी उसमें सुप्रीम कोर्ट का एक जो मुख्य न्यायाधीश होगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, इसके अला-, इसके अलावा जो तीन आप सॉरी कह सकते हैं, यहाँ मैंने पांच लिख दिए हैं लेकिन चार हैं, चार सीनियर मोस्ट जो जज होंगे सुप्रीम कोर्ट के, जो चार सीनियर मोस्ट जज होंगे उनके आधार पर सहमति बनेगी। पांचों इसे कॉलेजियम कहा जाएगा, इसे पांच ग्रुप का कॉलेजियम ग्रुप कहा जाएगा। और जो कॉलेजियम ग्रुप होगा ये जो, जो सलाह देगा राष्ट्रपति को, उसी के आधार पर राष्ट्रपति नियुक्ति करेगा और राष्ट्रपति को ये मानना बाध्यकारी होगा। लेकिन इस कॉलेजियम ग्रुप में पाँच पाँच में से अगर दो मेंबर भी असहमत हो जाते हैं, ठीक है, तो फिर आपको कह सकते हैं कि उस, वो आप एडवाइस राष्ट्रपति को नहीं दे सकते। ये तो हुई जजों की नियुक्ति। लेकिन अगर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया की नियुक्ति करनी है तो फिर राष्ट्रपति किससे सलाह करेगा? मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करनी है तो फिर वो कॉलेजियम से सलाह करेगा, कॉलेजियम के जो चार अन्य वरिष्ठ न्यायाधीश होंगे उनसे सलाह करेगा। हालांकि व्यवहारिक रूप में यही होता है कि जो सीनियर मोस्ट जज होता है उसे ऑटोमेटिकली मुख्य न्यायाधीश बना दिया जाता है।
ठीक है, अब तो ये विवाद चल रहा है, फिर एनजेएससी लाया गया, फिर उसे रद्द किया गया, तो ये वापस ये विवाद कंटिन्यू चल रहा है। और जब एनजेएससी को रद्द कर दिया गया उसके बाद से लगाकर आज तक 2015 में से रद्द किया गया था और अब 2018 आने वाला है, तीन साल में एक भी हाईकोर्ट के जज की नियुक्ति नहीं हुई है, एक भी सुप्रीम कोर्ट के जज की नियुक्ति नहीं हुई है। तो ये देखिए, मतलब जो जुडिशियल सिस्टम है ऑलरेडी जज की कामी काफ़ी कमी है और सरकार और जो न्यायपालिका के बीच टकराव चल रहा है उसमें बेवजह जो जुडिशियल सिस्टम है उसमें और कमियां आती जा रही हैं। एक सुझाव ये भी दिया जाता है दोस्तों कि जो ये जजों की नियुक्ति का लफड़ा ही नहीं किया जाए, एक परीक्षा करा दी, जैसे आईएएस की परीक्षा होती है उसी तरह एक ऑल इंडिया लेवल पे एक जजों की एग्जाम करवा दिया जाए, तो ये भी सलाह दी जाती है। हालांकि इसमें भी काफ़ी इम्प्लीकेशंस हैं क्योंकि बड़े स्तर पर आपको डिसीजन लेने के लिए आपको नियुक्ति होगी वो तो युवा होंगे इक्कीस बाईस तेईस साल के, और वहाँ बहुत बड़े बड़े मामले आपको हैंडल करने पड़ते हैं, तो उस समय आपको अनुभव की ज़रूरत होती है, तो इसका इस आधार पर विरोध किया जाता है। आज के राजस्थान पत्रिका में एडिटोरियल था इसलिए हमने इसको डिस्कस किया। अब आते हैं दोस्तों अगली न्यूज़ पर। जो अगली न्यूज़ है उसमें अगली स्लाइड है, उसमें जो पहली न्यूज़ है वो एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप से संबंधित है, जो 2017 की चैंपियनशिप है एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप, और एशियाई कबड्डी चैंपियनशिप भारत ने जीत ली है और फाइनल में भारत ने पाकिस्तान को हराया है। तो ये थोड़ा सा फैक्ट है, हमें पता होना चाहिए। अगली जो न्यूज़ है वो आदित्य एल वन एक जो स्पेस मिशन से संबंधित है उससे संबंधित है। आदित्य एल वन जो स्पेस मिशन है वो सन की स्टडी करेगा, यानी सूर्य की स्टडी करेगा। अगर आप हिंदी में आपके हाथ अच्छे हैं तो जो आदित्य हैं वो सूर्य का पर्यायवाची शब्द होता है, ठीक है, सिनोनिमस होता है इंग्लिश के हिसाब से कहें तो। तो ये थोड़ा सा जान लेना जरूरी है। आदित्य एल वन को लेकर जो केबीसी का शो आता था उसमें भी क्वेश्चन पूछा गया था। अब आते हैं दोस्तों अगली न्यूज पे। जो अगली न्यूज है वो गोपी थोनकन से संबंधित है। गोपी, गोपी थोनकन एशियाई मैराथन चैंपियनशिप जो कि चीन में आयोजित की गई थी उसको जीतने वाले, उसको जीतने वाले पहले भारतीय बन गए, यानी कि एशियाई मैराथन चैंपियनशिप को जीतने वाले पहले भारतीय कौन है, तो ऐसा एग्जाम पूछा जा सकता है, तो गोपी थोनकन, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसके बारे में पता होना चाहिए। इसके अलावा एक न्यूज़ थी जो राष्ट्रीय स्तर पर एक शिक्षा नीति लाए जाने की बात कही जा रही है, तो उसको लेकर एक आर्टिकल आया था पत्रिका में, बहुत ही कम इंपॉर्टेंट आर्टिकल था, लेकिन उसमें एक दो फैक्ट हैं कि जो भी राष्ट्रीय शिक्षा नीति आए उसमें एक रूपता हो, यानी कि पूरे भारत में जो पाठ्यक्रम हो एक कक्षा एक से बारहवीं तक, उसमें ज़्यादातर पाठ्यक्रम सेम हो, ताकि एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाएँ तो भी प्रॉब्लम ना आए बच्चों को, क्योंकि जो सेंट्रल पे काम करते हैं उनको ट्रांसफ़र वगैरह में दिक्कत आती है। इसके अलावा जैसे नीट का विवाद हुआ था, national eligibility cum entrance exam का विवाद हुआ था, तो तमिलनाडु ने विड्रॉल कर लिया था। तमिलनाडु ने कहा था कि आ, हमारे बच्चे हैं जो उनका पाठ्यक्रम अलग है, सीबीएसई का पाठ्यक्रम अलग है, तो कम्पीट नहीं कर पाएँगे। और दूसरा क्या होता है अलग अलग स्टेट का अलग अलग पाठ्यक्रम हो, जैसे राजस्थान बोर्ड का अलग पाठ्यक्रम चल रहा है, एमपी का अलग चल रहा है, तो फिर क्या होता है कि जो सेंट्रल लेवल के एग्जाम होते हैं उसमें स्टेट लेवल का एग्जाम में राजस्थान वाले कुछ नहीं दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन सेंट्रल का एग्जाम होगा तो उसमें फिर दिक्कत आती है क्योंकि एक ही पाठ्यक्रम नहीं होता। अगर आप आई ए एस एग्जाम की तैयारी करते हैं तो सजेस्ट की जाती है कि एन सी ई आर टी की किताबें पढ़ लो। क्यों सजेस्ट की जाती है? क्योंकि राजस्थान बोर्ड की किताबें उतनी स्टैंडर्ड नहीं है जितनी कि सेंट्रल लेवल की किताबें होनी चाहिए। तो अब पूरे जो पाठ्यक्रम हो वो पाठ्यक्रम में एक रूपता हो, यानी कि यूनिफिटी यूनिवर्सल जो कह सकते हैं सिलेबस हो ऑल इंडिया, तो ये बात की जा रही है। इससे जो नेशनलिज्म को भी बढ़ावा मिलता है और जो अब भारत मेक इन इंडिया पे फोकस कर रहा है तो उसके लिए भी ज़रूरत है कि स्किल लेबर आए, ठीक है, उसके लिए एजुकेशन सिस्टम में जो बदलाव हो वो भी पूरे पूरे भारत में लागू हो तभी फ़ायदेमंद होंगे। अगर एक स्टेट कर देगा तो उसी स्टेट का डेवलपमेंट हो जाएगा, दूसरा जो स्टेट है वो तो पिछड़ ही जाएँगे। अगली जो न्यूज़ है दोस्तों वो कल की न्यूज़ है। आ, कल क्या हुआ था कि एक्चुअली मध्य प्रदेश गवर्नमेंट है, उन्होंने एक फैसला लिया है कि अगर 12 वर्ष से कम कोई बच, छोटी बच्ची है उसके साथ अगर रैप की घटना होती है तो फिर जो आरोपी को फांसी की सज़ा दी जाएगी। इसके अलावा अगर किसी भी महिला के साथ, किसी भी उम्र की महिला के साथ अगर गैंग रेप, गैंग रेप की घटना होती है तो उससे भी फांसी की सज़ा दी जाएगी। चूँकि दोस्तों जो आ, आ, कह सकते हैं बालकों के विरुद्ध लैंगिक अपराध, जो भी सेक्सुअल हरासमेंट की घटनाएं होती हैं वो हमारे आर एस मेंस के सिलेबस थर्ड में उल्लेखित हैं, पेपर तीन में उल्लेखित हैं। तो ये आप वहाँ एक as a court, as a example इस्तेमाल कर सकते हो कि हाल ही में मध्य प्रदेश ने भी ऐसा किया है कि स्ट्रिक्ट प्रावधान अपनाए हैं, ऐसी घटनाएं होती हैं उन पर रोकथाम के लिए प्रावधान बताए हैं। तो आप इसके बारे में थोड़ा सा जान सकते हैं कि हाल ही में किस राज्य ने कैबिनेट ने फैसला लिया, अभी तक ये विधानसभा में पास नहीं हुआ, इसे विधानसभा से पास हो ही नहीं सकता क्योंकि आपको पहले राष्ट्रपति की मंजूरी लेनी पड़ेगी। तो थोड़ा सा ये जानना ज़रूरी है। हालाँकि जो रेप वगैरह की घटनाएँ होती हैं उनमें केवल कठोर सज़ा करके उन पर रोक नहीं लगाई जा सकती, लेकिन ऐसा नहीं कि बिल्कुल कि आप कठोर सज़ा करोगे तो उससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, कुछ ना कुछ फ़र्क तो पड़ेगा ही, खौफ तो पैदा होगा ही होगा। हालाँकि आपको दूसरे उपाय भी करने होंगे, आपको इकोनॉमिकल ग्रोथ हासिल करनी पड़ेगी, आपको सोशल वैल्यूज़ बदलनी पड़ेगी, जो पितृसत्तात्मकता है उसकी अवधारणा को भी आपको बदलना होगा। अब आते हैं दोस्तों अगली न्यूज़ पे, और ये आज की डेली न्यूज़ एनालिसिस की अंतिम न्यूज़ है। ये है ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट। दोस्तों ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप जो समिट है वो हैदराबाद में आयोजित किया जा रहा है और ये भारत अमेरिका का जॉइंट इवेंट है। ये इसलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि जो ट्रंप, जो डोनाल्ड ट्रंप है अमेरिका के राष्ट्रपति, उनकी जो बेटी हैं इवांका ट्रंप, वो इस समिट में भाग लेगी। तो ऐसा एग्जाम में पूछा जा सकता है कि ग्लोबल एंटरप्रेन्योरशिप समिट कहाँ आयोजित किया गया, तो वो हैदराबाद में आयोजित किया गया। अब आपके लिए होमवर्क ये है कि आपको ये बताना है कि हैदराबाद जो है वो भारत के किस राज्य की राजधानी है। तो इसी के साथ आज का डेली न्यूज एनालिसिस यहीं समाप्त होता है। इसको सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।